बच्चों, हम बात कर रहे थे कक्षा छः की भूगोल पाठ्यपुस्तक पृथ्वी हमारा आवास, जिसके छह अध्याय पूर्ण हो चुके हैं और इस भाग में हम बात करेंगे अध्याय संख्या सात की, जिसका नाम है हमारा देश भारत। अर्थात बच्चों, इस अध्याय में हम संपूर्ण जानकारी भारत के बारे में जानने का प्रयास करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि भारत की स्थिति अर्थात भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार कितना है, वहीं भारत का विस्तार अर्थात उत्तर और दक्षिण, पूर्व और पश्चिम में भारत की लंबाई चौड़ाई कितनी है। वहीं आगे बात करेंगे बच्चों हम इस पार्ट में कि जो भारत को राजनीतिक और प्रशासनिक दृष्टि से कितने भागों में बांटा गया है, वहीं भारत को स्थल रूपों की विभिन्नता के आधार पर भारत का कितने भागों में भौतिक विभाजन किया गया है। तो इन सभी का विस्तृत अध्ययन इस भाग में करेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों, हमारा देश भारत। सबसे पहले देखते हैं कि बच्चों भारत की जो स्थिति है वो भौगोलिक रूप से किन दो इकाइयों के बीच में है। तो हम देखते हैं कि उत्तर में हिमालय पर्वतमाला और दक्षिण में जो हिंद महासागर है, इसके बीच में एक बहुत बड़ी विस्तार वाली भौगोलिक इकाई स्थित है और उस इकाई को भारत के नाम से जाना जाता है। बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश कौन है? भारत है। और इसके पूर्व में बच्चों बात करेंगे तो पूर्व में हिंद महासागर का एक भाग है, बंगाल की खाड़ी स्थित है। वहीं इसके पश्चिम में बात करेंगे तो हिंद महासागर का एक भाग अरब सागर में है, वो इसके पश्चिम में स्थित है। वहीं पूर्व में कौन है? बंगाल की खाड़ी स्थित है। भारत के कुल क्षेत्रफल की बात करें तो वो आता है बच्चों अपने सामने 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर। यदि इसको संपूर्ण डाटा में देखें तो बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर जो ये भारत का कुल क्षेत्रफल है। और ये कुल क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का मात्र 2.4% भाग रखता है। देखिए बच्चों, जो संपूर्ण विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना है? 2.4% है। यदि भारत के विस्तार की बात करें, अर्थात भारत में जो उत्तर में स्थित है अपना जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर और दक्षिण में है कन्याकुमारी। जम्मू कश्मीर से दक्षिण में कन्याकुमारी तक की यदि दूरी की बात की जाए तो वो अपने सामने आती है 3214 किलोमीटर। वहीं पूर्व में अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम में गुजरात राज्य का जो कच्छ क्षेत्र है वहां तक की दूरी की बात करें तो वो आती है बच्चों अपने सामने 2933 किलोमीटर। तो बच्चों इसको इस तरीके से आप ध्यान में रखें कि ये दूरी है अपनी उत्तर में जम्मू कश्मीर से दक्षिण में कन्याकुमारी तक 3214 किलोमीटर। वहीं ये वाली दूरी जो है अपनी पश्चिम में कच्छ यानी गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक की वो है अपने सामने 2933 किलोमीटर। तो इस स्लाइड में देखा बच्चों हमने कि भारत का जो विस्तार और भारत की जो क्षेत्रफल है वो कितना कितना है और संपूर्ण विश्व का यह क्षेत्रफल कितना है, 2.4% क्षेत्रफल है।
आगे देखते हैं कि भारत में विभिन्न प्रकार के स्थल रूप पाए जाते हैं, जैसे ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, पठार हैं, मैदान हैं, मरुस्थल है, द्वीप समूह है और तटीय मैदान है। ये विभिन्न स्थल रूप भारत में अत्यधिक विभिन्नता को जन्म देते हैं और इन विभिन्नताओं के फलस्वरूप क्या है कि यहाँ की जलवायु में भिन्नता देखने को मिलती है, यहाँ की वनस्पति, वन्य जीवों और भाषा और इनकी संस्कृति, इन सभी में क्या है, बहुत अधिक भिन्नताएं अपने को देखने को मिलती है। अर्थात भारत में क्या है बच्चों, स्थल रूपों की भिन्नता के साथ साथ में यहाँ जलवायु, वनस्पति, प्राणियों, भाषा, संस्कृति, इन सभी में बहुत अधिक भिन्नताएं विद्यमान है। वहीं देखेंगे कि भारत का जो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान है सातवां। वहीं जनसंख्या की दृष्टि से देखेंगे तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का स्थान है विश्व में दूसरा। यदि प्रथम स्थान की बात करें कि विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला अर्थात प्रथम जनसंख्या वाला, सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन है? चीन। वहीं इसके बाद दूसरे जनसंख्या वाले अधिक वाले के देश की बात करें तो वो अपने सामने आता है अपना देश भारत। अर्थात चीन क्या है, जनसंख्या की दृष्टि से प्रथम स्थान रखता है और भारत जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा स्थान रखता है बच्चों? सेकंड स्थान रखता है। वहीं क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करेंगे तो भारत का स्थान कौन सा आता है बच्चों? सातवां स्थान आता है। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आ रहा हो बच्चों कि क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर भारत का स्थान सातवां है तो इससे पहले के जो छह देश हैं वो कौन है? तो इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है रूस, दो नंबर पे है बच्चों कनाडा, तीन नंबर पे है चीन, चार नंबर पे है बच्चों संयुक्त राज्य अमेरिका अर्थात यूएसए। इसका स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा स्थान है। पांचवें स्थान की बात करें बच्चों वो अपने सामने है ब्राजील, और छठे स्थान की बात करें तो वो है अपना ऑस्ट्रेलिया देश। ये छह देश हैं जो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत से क्या है, बड़े हैं, और सातवां स्थान अपने सामने आ जाता है अपने देश अर्थात भारत का स्थान। कौन सा स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का बच्चों? सातवां स्थान है। वहीं जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो वो चीन के बाद में दूसरा स्थान किसका है? भारत का है। अब देखते हैं बच्चों की जो भारत की स्थिति है, स्थिति से तात्पर्य बच्चों भारत का अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार क्या-क्या है। हम देखेंगे कि भारत है बच्चों उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध, अर्थात भारत उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है और जिसके लगभग मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा का मान कितना रखेंगे बच्चों? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। ये कर्क रेखा भारत के ठीक मध्य से गुजरती है। वहीं देखेंगे कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो अक्षांशीय विस्तार से तात्पर्य बच्चों उत्तर से दक्षिण का जो विस्तार है वो क्या नाम से जाना जाएगा? अक्षांशीय विस्तार। अर्थात दक्षिण से उत्तर की ओर चलेंगे तो मुख्य भूमि का विस्तार अक्षांशीय है बच्चों आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। इन अक्षांशों के बीच में जो भौगोलिक इकाई स्थित है वो कौन सी स्थित है? अपनी भारत स्थित है। वहीं बात करें देशांतरी विस्तार की तो इसका पश्चिम से पूर्व की ओर विस्तार कितना है? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर। देखिए बच्चों यहाँ पे उत्तरी अक्षांश है इसलिए उत्तरी गोलार्ध, यहाँ पर देशांतरी विस्तार में क्या है? पूर्वी देशांतर है इसलिए पूर्वी गोलार्ध। इसी से क्या तय हुआ कि भारत की स्थिति कहाँ है? उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है। इसका देशांतरी विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से कितना है बच्चों? सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है। वहीं हमने इसके पिछले के अध्याय के जो भागों में बात की थी बच्चों कि भारत का जो मानक समय रेखा है अर्थात साढ़े बयासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर की रेखा है इसको भारत का मानक समय रेखा या भारत की जो मानक याम्योत्तर है इसको माना गया है। किसको? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को। और इसी से क्या होता है, पूरे भारत का क्या होता है बच्चों, समय का निर्धारण होता है। अब देखते हैं बच्चों मानचित्र में कि भारत के जो अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार और उत्तर और दक्षिण से जो दूरियां निकाली थी हम लोगों ने, उनको मानचित्र में किस प्रकार से प्रदर्शित करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं बच्चों अक्षांशीय विस्तार की। तो अक्षांशीय विस्तार में हम देखेंगे कि बच्चों जो सबसे दक्षिणतम बिंदु है वो है अपना आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश, और वहीं इसके ऊपर वाले अक्षांश अर्थात अक्षांशीय विस्तार में सबसे उत्तरी बिंदु की बात करेंगे तो वो है सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। इन अक्षांशों के बीच में जो स्थिति दिखाई दे रही है वो किसकी है बच्चों? भारत की है। वहीं इसके देशांतरी विस्तार की बात करें तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से जो इसका सबसे पूर्वी बिंदु है सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर, अर्थात इस अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार के बीच की जो भौगोलिक इकाई स्थित है वो है अपनी भारत। यदि नक्शे में देखें कि जो उत्तर से दक्षिण की ओर की कुल लंबाई है वो है अपने सामने तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। वहीं पश्चिम से पूर्व की लंबाई हमने देखी थी बच्चों दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। तो ये बच्चों भारत का मानचित्र है और इसमें अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार को आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं।
अब बात करेंगे कि जो भारत के पड़ोसी देश हैं वो कौन-कौन हैं और इनकी संख्या कितनी है। अब इससे पहले बच्चों एक बात करते हैं कि भारत के पड़ोसी देश दो प्रकार के हैं। एक तो वो देश हैं जो क्या है, भारत से सीधे सीधे स्थलीय सीमा के द्वारा जुड़े हुए हैं, और दूसरे उस प्रकार के देश हैं जो जलीय सीमा अर्थात महासागर के अंदर स्थित हैं और भारत के क्या है, पड़ोसी देश हैं। स्थलीय सीमा की दृष्टि से देखें तो सात देश ऐसे हैं जो भारत से सीधे स्थल सीमा के द्वारा जुड़े हुए हैं। इनको अभी हम मानचित्र में देखेंगे। वहीं दक्षिण में जो हिंद महासागर है उसमें स्थित दो देश हैं, पहला श्रीलंका और दूसरा है मालदीव। ये क्या है, भारत के पड़ोसी देश हैं जो महासागर के अंदर स्थित है। इससे पहले हमने बात की थी बच्चों कि भारत और श्रीलंका को अलग करने वाला एक संकरा जलीय भाग है जिसको जल संधि के नाम से जाना जाता है, और उस जल संधि का नाम था पाक जल संधि। तो देख सकते हैं आप, भारत और श्रीलंका को पाक जल संधि क्या करती है, अलग करती है। ये अपने को ध्यान में रखना बच्चों, पाक जल संधि या पाक जल डमरू मध्य जो भारत और श्रीलंका के बीच का क्या है, संकरा जलीय भाग है। अब आप इस मानचित्र में देख सकते हैं बच्चों कि भारत के स्थलीय देश और जलीय दृष्टि से जो सीमा बनाने वाले हैं अर्थात पड़ोसी देश हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्थलीय देशों की, तो उसमें आता है पाकिस्तान, देन अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश। तो ये बच्चों सात देश हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, जो भारत से क्या है बच्चों, स्थलीय सीमा से जुड़े हुए हैं। वहीं बच्चों बात की थी हमने कि दो देश ऐसे हैं श्रीलंका और मालदीव, वो क्या है, भारत से जलीय सीमा से जुड़े हुए हैं। उनमें पहला देश कौन सा हो गया, श्रीलंका। और श्रीलंका और भारत के जो ये बीच वाला भाग है ये बच्चों हमने देखा था कि ये क्या है, पाक जल संधि के नाम से जाना जाता है। वहीं दूसरा देश था अपना मालदीव। ये भारत के संपूर्ण पड़ोसी देश हो गए, स्थलीय देश और जलीय पड़ोसी देश। अब बच्चों देखेंगे कि भारत को राजनीतिक दृष्टि से और प्रशासनिक क्रियाकलापों की दृष्टि से, अर्थात भारत को चलाने के लिए प्रशासनिक दृष्टि से और राजनीतिक दृष्टि से इसको कितने भागों में बांटा गया है। तो हम देखते हैं कि बच्चों जब से भारत क्या हुआ है, आजाद हुआ है, स्वतंत्र हुआ है, तभी से इनकी संख्या कभी अधिक रही है, कभी कम होती है, कभी फिर से अधिक होती है और कभी इसकी संख्या पुनः कम हो जाती है। तो इनको दो भागों में बांट के देखेंगे। एक तो होते हैं बच्चों भारत में राज्य और दूसरी जो प्रशासनिक इकाई है वो होती है केंद्र शासित प्रदेश, जिसमें सीधा केंद्र के द्वारा नियंत्रण रहता है। वहीं वर्तमान समय की बात करें तो भारत 28 राज्यों में विभक्त है और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में विभक्त है।
अब इनकी बात करेंगे बच्चों कि इससे कुछ समय पहले भारत में राज्य कितने थे बच्चों? उनतीस थे। वहीं जम्मू कश्मीर जो राज्य है उसका विभाजन करके दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख बना दिए थे। उसके बाद में राज्यों की संख्या तो 28 हो गई थी, लेकिन जो केंद्र शासित प्रदेश है इनकी संख्या कितनी हो गई थी बच्चों? नौ हो गई थी, क्योंकि इससे पहले कितने थे? सात थे। लेकिन उसके बाद में क्या किया बच्चों भारत सरकार ने, जो दादर नागर हवेली और दमन एवं दीव, ये दो केंद्र शासित प्रदेश थे, इन दोनों को मिलाकर क्या कर दिया? एक कर दिया। एक करने से फिर से संख्या कितनी होगी? अभी वर्तमान में अपने सामने है केंद्र शासित प्रदेश आठ और राज्य कितने बच्चों? अट्ठाईस। तो अभी आप ये ध्यान में रखें कि अट्ठाईस राज्य है भारत में और आठ केंद्र शासित प्रदेश में पूरा भारत क्या हुआ है? बंटा हुआ है। वहीं इसकी राजधानी की बात करें तो वो है नई दिल्ली। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटे और बड़े राज्य की बात करें तो हम देखते हैं कि राजस्थान राज्य ऐसा है जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। राजस्थान राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रथम स्थान रखता है। वहीं जो गोवा राज्य है, गोवा राज्य सबसे छोटा राज्य है जिसकी राजधानी है पणजी। यह क्षेत्रफल की दृष्टि से एकदम सबसे छोटा जो राज्य है वो है अपना गोवा। अब देखेंगे बच्चों कि जो ये भारत है इसको हमने देखा अट्ठाईस राज्य और आठ यूनियन टेरिटरी अर्थात केंद्र शासित प्रदेश इसमें विभक्त किया गया है। अब ये बच्चों था अपना भारत का जो राजनीतिक और प्रशासनिक दृष्टि से जो विभाजन किया गया था वो। अब हम बात करेंगे कि जो भारत में स्थल रूप की जो विभिन्नताएं विद्यमान है उन विभिन्नताओं के आधार पर भारत को कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। तो हम देखेंगे कि इनकी संख्या कितनी है बच्चों? छह। जिसमें मैंने इसमें यह क्या है बच्चों, जो तटीय मैदान है और द्वीप समूह है इनको एक साथ ही ले लिया है। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले है उत्तर भारत का विशाल या उत्तरी भारत का जो पर्वतीय प्रदेश है अर्थात हिमालय, और फिर उत्तरी भारत का जो है मैदानी भाग, फिर प्रायद्वीपीय पठारी भाग, फिर उत्तरी और पश्चिमी भाग में मरुस्थलीय स्थित है थार का मरुस्थल, वो भी एक महत्वपूर्ण स्थल रूप है। फिर देखेंगे हम तटीय मैदान और द्वीप समूह के बारे में। तो सबसे पहले शुरू करेंगे बच्चों हिमालय से और अंत में द्वीप समूह और तटीय मैदानों के बारे में हम बात करेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं कि बच्चों जो ये वाला क्षेत्र है ये है अपना एक नंबर अर्थात उत्तर भारत का जो पर्वतीय प्रदेश है वो। वहीं बात करेंगे कि इस वाले क्षेत्र की, तो ये दो नंबर पे है अपना उत्तरी भारत का जो विशाल मैदान है वो। अगर बात की जाए बच्चों कुछ इस प्रकार से एक त्रिभुजाकार आकृति बनती है जो प्रायद्वीपीय पठार भारत का इस नाम से जाना जाता है। ये अपना है दक्षिण भारत का प्रायद्वीपीय पठार। वहीं बात करें बच्चों इस भाग की, तो ये भाग है अपने सामने चार नंबर, जो भारत का क्या है, महान मरुस्थलीय भाग है। वहीं ये पश्चिमी तटीय मैदान का भाग है और ये अपना पूर्व में पूर्वी तटीय मैदान का भाग है। और सबसे अंत में देखेंगे बच्चों जो ये लक्षद्वीप समूह है और बंगाल की खाड़ी में स्थित है अपना अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये भारत का भौतिक विभाजन है और इन सभी को हम अभी डिटेल से अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बच्चों जो अपना है हिमालय पर्वतमाला। बच्चों इस हिमालय शब्द का अर्थ है कि जो बर्फ का घर होता है, हिम प्लस आलय अर्थात बर्फ का घर। बच्चों हमने देखा था कि जैसे जैसे पर्वतीय भागों में ऊंचाई की ओर जाएंगे तो वैसे वैसे तापमान में क्या होती रहती है, कमी होती जाती है। और इस कमी के कारण जो पर्वतों के उच्च भाग है, पर्वतों की जो चोटियां हैं वो क्या रहती है, हमेशा बर्फ के रूप में जमी हुई रहती है। और हिमालय पर्वत को तीन मुख्य जो समानांतर श्रृंखलाएं हैं उनमें बांट के हम देखेंगे, जिसमें सबसे उत्तरी श्रृंखला है वो जानी जाएगी बच्चों वृहत हिमालय के नाम से। ये है अपनी वृहत हिमालय। और इसके जो नीचे की श्रृंखला है वो कहलाती है बच्चों मध्य हिमालय। इसमें सर्वाधिक पर्यटन के स्थल है। वहीं हम बात करेंगे कि वृहत हिमालय में, वृहत हिमालय में हिमालय की जो सबसे ऊंची ऊंची चोटियां हैं वो स्थित है वृहत हिमालय के अंतर्गत। वहीं सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रृंखला की बात करेंगे तो उसका नाम है बच्चों शिवालिक पर्वत श्रृंखला। तो हिमालय पर्वत को तीन समानांतर पर्वत श्रृंखलाओं में बांट दिया हमने, वृहत हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय। और जो बच्चों वृहत हिमालय है उसमें सबसे ऊंची ऊंची चोटियां हैं और उसमें सबसे विश्व की सबसे ऊंची चोटी है जो माउंट एवरेस्ट है 8848 मीटर। ये भी कहां पर स्थित है? वृहत हिमालय के जो नेपाल देश है उसके अंदर स्थित है। मध्य हिमालय में देखेंगे कि सर्वाधिक पर्यटन के स्थल स्थित है और सबसे दक्षिणतम भाग कौन सा है? शिवालिक हिमालय। अब दो नंबर पे बात करेंगे बच्चों जो अपना है भारत का उत्तरी मैदान। उत्तरी मैदान की बात करें तो बच्चों हम देखते हैं कि मैदानों का निर्माण किस प्रकार से होता है। जो पर्वत के आसपास की जो घाटियां होती है उनमें जब नदियों के द्वारा जो पर्वतों से अपरदित किए हुए पदार्थ लाए जाते हैं और उनको कई सैकड़ों वर्षों में धीरे धीरे जमा किया जाता है और उन जमा करने से जो नदी के निक्षेप होते हैं, जलोढ़ के निक्षेप कहलाते हैं वो, उन निक्षेपों के द्वारा किन का निर्माण होता है बच्चों? मैदानों का निर्माण होता है। जो भारत का ये उत्तरी मैदान है ये मुख्यतः सिंधु नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और इनकी जो सहायक नदियां हैं उन सभी नदियों के योगदान से बना हुआ है। यह मैदान बच्चों हिमालय के दक्षिण भाग में स्थित है और यह मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र तीन तो ये बच्चों मुख्य नदियां और फिर जो बाकी बच गई वो इनकी सहायक नदियां। इन नदियों के द्वारा लाए गए जो जलोढ़ के निक्षेप हैं, अर्थात पर्वतों से जो लाए गए अपर्दित पदार्थ जलोढ़ निक्षेप है, उनसे बना हुआ ये सपाट मैदान है। कृषि के लिए ये अत्यधिक उपजाऊ भूमि प्रदान करता है और इसी कारण यहाँ पर जनसंख्या घनत्व भी क्या है बच्चों, सर्वाधिक संख्या में पाया जाता है। बच्चों जो आप एक बात ध्यान रखें यहाँ पे कि नदियों के द्वारा जो जलोढ़ के निक्षेप लाए जाते हैं वो अत्यधिक उपजाऊ भूमि का निर्माण करते हैं और अत्यधिक उपजाऊ भूमि का निर्माण करेंगे तो कृषि फसलों का उत्पादन क्या होगा, सर्वाधिक होगा। और सर्वाधिक उत्पादन होने से यहाँ पर जनसंख्या, उद्योग धंधे और जो सड़क मार्ग है, रेल मार्ग है, इन सभी का विकसित करना क्या रहता है, आसान रहता है। और इन सभी के कारण यहाँ पर क्या है, जनसंख्या अत्यधिक मात्रा में निवास करती है और उससे जनसंख्या घनत्व इस मैदान का क्या होता है, सर्वाधिक होता है। अब बात करेंगे तो गंगा और ब्रह्मपुत्र की नदियां हैं, ये विश्व के सबसे बड़े डेल्टा अर्थात सुंदरवन के डेल्टे के नाम से जाना जाता है। इनका डेल्टा इसका निर्माण करती है और इस डेल्टे की आकृति क्या है बच्चों, त्रिभुजाकार आकृति है। यहाँ पे एक बात और ध्यान रखें बच्चों, इस त्रिभुजाकार शब्द से याद आया कि जो दक्षिण भारत का जो प्रायद्वीपीय पठार है उसकी आकृति भी आप देखेंगे आगे कि उसकी आकृति भी कैसी है, त्रिभुजाकार है। और सुंदरवन के डेल्टे की आकृति भी कैसी है, त्रिभुजाकार आकृति है। और डेल्टा बच्चों स्थल का वह भाग होता है जो नदी के मुहाने पर बनता है, अर्थात जब नदी समुद्र में मिलने से पहले स्थल भाग पर फैल जाती है तो वो फैला हुआ स्थिति या फैली हुई जो आकृति है वो क्या कहलाती है, डेल्टा कहलाती है। यदि बच्चों यही नदी अगर समुद्र में मिलने से पहले फैले नहीं और समुद्र के अंदर सीधी गिरे तो उस स्थिति में किसका निर्माण होगा, ज्वार नदमुख का निर्माण होगा। हम देखेंगे कि भारत में दो नदियां ऐसी है, नर्मदा और तापी, वो अरब सागर में गिरती है, वो डेल्टा का निर्माण नहीं करके किसका निर्माण करेगी बच्चों, ज्वार नदमुख का निर्माण करेगी। ये बच्चों हिमालय पर्वतमाला है जिसमें हमने देखा कि सबसे बाहरी भाग बृहत हिमालय, इसके अंदर का भाग है जो मध्य हिमालय, और सबसे नीचे का भाग है जो कौन सा है, शिवालिक हिमालय है। इधर ये सिंधु नदी है बच्चों, ये गंगा नदी है और इधर से ये एंटर कर रही है अपने ब्रह्मपुत्र नदी। और इन नदियों के द्वारा जो ये मैदान बनाया गया है, ये मैदान है उत्तरी भारत का विशाल मैदानी भाग और वो है अपना हिमालय पर्वतीय भाग। अब हम बात करेंगे बच्चों जो ये दक्षिण भारत का ये प्रायद्वीपीय पठार है और इसकी आकृति क्या है बच्चों, त्रिभुजाकार आकृति है। वहीं हम इसमें देखेंगे बच्चों कि जो अपना इसकी उत्तरी सीमा है वो अरावली पर्वतमाला के द्वारा, विंध्यन पर्वतमाला के द्वारा और सतपुड़ा पर्वतमाला के द्वारा बनती है। वहीं इसके जो पश्चिमी घाट है उसको सह्याद्री पर्वतमाला के नाम से भी जाना जाता है और पूर्वी घाट भी इसमें स्थित है। तो शुरू करते हैं भारत का जो प्रायद्वीपीय पठार है उसको। ये भी बच्चों क्या है, उत्तरी जो विशाल मैदान है उसके दक्षिण में स्थित है और इसकी आकृति अभी हमने बात की थी कि किस प्रकार की है, त्रिभुजाकार है। और इस पठार में बहुत सी पहाड़ी श्रृंखलाएं और घाटियां स्थित है। इनके उत्तर में विश्व की जो प्राचीनतम पर्वतमाला है उसका नाम क्या था बच्चों? अरावली पर्वतमाला। और अरावली थी वलित पर्वतों का उदाहरण था अरावली, और विश्व की सबसे प्राचीन पर्वतमाला है अरावली, इसके उत्तरी भाग में स्थित है। वहीं अन्य की बात करें तो विंध्यन और सतपुड़ा भी इसके उत्तरी भागों में इसकी उत्तरी सीमा को बनाती है। इन घाटियों में नर्मदा और तापी की नदियां बहती है। ये पश्चिम की तरफ बहने वाली ऐसी नदियां हैं जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती। बच्चों अभी हमने बात की थी कि नर्मदा और जो तापी नदी है वो क्या करती है कि पश्चिमी भाग में थी, अर्थात अरब सागर में ये अपने जल को गिराती है और ये डेल्टा का निर्माण नहीं करके किसका निर्माण करेगी? ज्वार नदमुख, अर्थात एस्चुरी भी बोलते हैं इसको, ज्वार नदमुख, इसका निर्माण करेगी एस्चुरी। प्रश्न पूछते हैं बच्चों कि भारत में ऐसी कौन सी नदियां हैं जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती? अन्य सभी नदियां डेल्टा का निर्माण करती है, इसलिए ये दो नदियां नर्मदा और तापी अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि ये एस्चुरी या ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। इस पठार के पश्चिम में बच्चों जो पश्चिमी घाट स्थित है और पश्चिमी घाट का दूसरा नाम है सह्याद्री पर्वतमाला, और इसके पूर्व में पूर्वी घाट स्थित है। पश्चिमी घाट का जो विस्तार है बच्चों एक समान रूप से है। बच्चों हम बात करेंगे कि जो पश्चिमी घाट है वो अफ्रीका महाद्वीप से जब भारत अलग हुआ था तो उसका टूटा हुआ भाग है, अर्थात कगारनुमा भाग है, इसलिए ये अत्यधिक मात्रा में कटा फटा नहीं है और एक समान रूप से अभी भी अवस्थित है। वहीं पूर्वी घाट की बात करेंगे तो बच्चों ये बीच में से टूटा हुआ और असमान है। वहीं इसकी जो रही कई कसर थी वो पश्चिमी घाट की अपेक्षा पूर्वी घाट में जो नदियां अधिक बहती है उन्होंने पूर्ण कर दी, क्योंकि अधिक नदियां बहती है तो इस पूर्वी घाट को क्या कर दिया है, अत्यधिक जगहों से काट छांट दिया है, इसलिए ये टूटा हुआ और असमान घाट है पूर्वी घाट। यह पठार खनिज संसाधनों की दृष्टि से धनी है और यहाँ कोयले और लौह अयस्क की प्रचुरता विद्यमान है। पठारी भाग की बात करें तो बच्चों हम देखते हैं कि जो पठार होते हैं वो खनिज संसाधनों की दृष्टि से सबसे अधिक धनी होते हैं। वहीं इस पठार की बात करें तो इसमें भी अत्यधिक मात्रा में खनिजों का खनन किया जाता है, जिसमें कोयला, लोहा ये प्रमुख हैं। आगे देखेंगे बच्चों कि जो भारत का जो महान मरुस्थल है, जो थार के मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है, थार का मरुस्थल। ये एक शुष्क मरुस्थल है, तापमान की दृष्टि से गर्म है और रेतीला मरुस्थल है, जो भारत के कौन से भाग में बच्चों? पश्चिमी भाग में स्थित है। भारत के पश्चिमी भाग में शुष्क, गर्म और रेतीला। शुष्क इस दृष्टि से बच्चों क्योंकि यहाँ पर वर्षा क्या होती है, अत्यधिक कम होती है, 20 सेंटीमीटर से कम होती है, उसी क्षेत्र को क्या बोलते हैं, मरुस्थल बोलते हैं। इसलिए यहाँ वर्षा कम, तापमान अधिक और रेत की अधिक मात्रा के कारण ये क्या है, रेतीला मरुस्थल है। और यहाँ वनस्पति की मात्रा भी आप देखेंगे कि वो क्या है, बहुत कम है। ये लाइन बच्चों आपको कंफ्यूज करेगी कि विश्व में जो जितने भी प्रकार के मरुस्थल स्थित हैं उसमें सर्वाधिक जैव विविधता भारतीय मरुस्थल की होती है। वहीं इस लाइन को देखोगे आप कि यहाँ वनस्पति की मात्रा बहुत कम है, तो ये लाइन दोनों आपस में क्या कर रही है, कॉन्ट्राडिक्शन दिखा रही है। लेकिन बच्चों हमें ये ध्यान रखना है कि जो विश्व में जो जितने भी प्रकार के मरुस्थल स्थित हैं उन सब में सर्वाधिक जैव विविधता भारत के जो थार का मरुस्थल है, महान मरुस्थल, उसमें पाई जाती है। लेकिन तुलना करें कि भारत के अन्य क्षेत्रों की, तो यहाँ वनस्पति की मात्रा क्या है, काफी कम है। अब देखेंगे बच्चों तटीय मैदानों को और उसके बाद हम बात करेंगे द्वीप समूहों के बारे में। तो तटीय मैदान बच्चों वो हैं कि जो पश्चिमी घाट के पश्चिम वाला भाग और पूर्वी घाट के पूर्व वाला भाग, अर्थात पश्चिमी घाट और अरब सागर का जो समुद्री भाग है उसके बीच का स्थित भाग, पूर्वी घाट और बंगाल की खाड़ी के बीच का जो मैदानी भाग है वो क्या है, पूर्वी मैदान और पश्चिमी मैदान है। पश्चिमी घाट के पश्चिम में स्थित और पूर्वी घाट के पूर्व में स्थित यह तटीय मैदान है। पश्चिमी तटीय मैदान काफी संकरा है, वहीं पूर्वी तटीय मैदान क्या है, अपेक्षाकृत अत्यधिक चौड़ा है। किसकी तुलना में, पश्चिमी तटीय मैदान की तुलना में। तो यहाँ बच्चों आपसे अंतर को लेकर प्रश्न पूछा जा सकता है कि पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो आप बता सकते हैं कि पश्चिमी तटीय मैदान क्या है, भारत के पश्चिमी घाट के पूर्व में स्थित है, वहीं पूर्वी तटीय मैदान क्या, पूर्वी घाट के पूर्व में स्थित है। पश्चिमी तटीय मैदान कम चौड़ा है अर्थात संकरा है, वहीं जो पूर्वी तटीय मैदान है वो क्या है, अत्यधिक चौड़ा है। पूर्वी मैदान में जो नदियां बहती है वो है महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, अन्य नदियों में वैनगंगा, पेनगंगा इत्यादि। और ये नदियां कहाँ गिरती है बच्चों, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। वहीं बच्चों मैंने बात की थी कि जब समुद्र में नदी गिरती है तो वो किसका निर्माण करेगी, नर्मदा और तापी को छोड़कर जो नदियां हैं वो डेल्टा का निर्माण करेगी। और ये जो डेल्टा होता है वो अत्यधिक उपजाऊ भूमि होता है, ये अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टाओं का निर्माण करती है। तो बच्चों ये था अपना पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान। और सबसे अंत में हम बात करेंगे कि जो द्वीप समूह है, जो छठा भारत का भौतिक स्वरूप है, उसके बारे में। द्वीप समूह से पहले हम बात करेंगे एक प्रवाल नाम का एक जीव होता है उसके बारे में। तो बच्चों देखते हैं कि उसके द्वारा जो द्वीप बनाया जाता है वो प्रवाल द्वीप किस प्रकार से बनता है और कैसे बनता है। प्रवाल कुछ नहीं है बच्चों, छोटे छोटे समुद्री जंतु होते हैं और उनके क्या है, कंकाल होते हैं। और ये कंकाल क्या कहलाते हैं, पोलिप कहलाते हैं। जब जीवित पोलिप क्या करते हैं बच्चों, मर जाते हैं तो उनका कंकाल क्या हो जाता है, बच जाता है। और अन्य पोलिप की वृद्धि इन ठोस कंकालों के ऊपर होती रहती है। तो ये ठोस कंकाल है बच्चों, ये चूना या कैल्शियम कार्बोनेट का क्या होता है, बना हुआ होता है। और इसके ऊपर जब अन्य ये प्रवाल पोलिप वृद्धि करते रहते हैं तो धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते क्या हो जाते हैं बच्चों, काफी ऊंचे हो जाते हैं। और ऊंचे होकर ये क्या करते हैं, समुद्र के अंदर क्या किसका निर्माण करेंगे, द्वीप का निर्माण करेंगे। तो ये द्वीप बना किसके कारण बच्चों, प्रवाल जंतु के कारण बना है। इसीलिए इस द्वीप को किस नाम से जानेंगे, प्रवाल द्वीप के नाम से जानेंगे। आप देख सकते हैं बच्चों कि जैसे ये एक पोलिप हो गया, ये खत्म हो गए, मर गए, और चूने के ये खोल हैं, इनके ऊपर दूसरे पोलिप वृद्धि करते रहते हैं। इस प्रकार से ये क्या करते हैं, अत्यधिक ये जटिल संरचना बना लेते हैं और ये बढ़ते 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 किसका निर्माण कर देंगे, एक समुद्रीय द्वीप का निर्माण कर देंगे। वहीं बात करेंगे कि भारत में जो अरब सागर में स्थित जो लक्षद्वीप समूह है वो अपने प्रवाल द्वीप समूह के द्वारा बना हुआ है, अर्थात प्रवालों के द्वारा जिसका निर्माण किया गया भारत का ऐसा द्वीप वो है लक्षद्वीप। ये आप डायग्राम में देख सकते हैं बच्चों, ये जो आपको स्थलखंड दिख रहा है ये स्थलखंड नहीं होकर क्या है, प्रवालों के द्वारा निर्मित जो चूने के द्वीप हैं वो हैं, और ये क्या कहलाते हैं, प्रवाल द्वीप कहलाते हैं। अब द्वीप समूह की बात करें और यह है अपना अंतिम भारत का भौतिक स्वरूप, तो हम देखेंगे इसको दो भागों में बांटेंगे, एक तो अंडमान निकोबार का द्वीप समूह और दूसरा है अपना लक्षद्वीप समूह। अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप समूह ये दोनों हिंद महासागर के दो भाग हैं। पहला जो है बंगाल की खाड़ी और दूसरा है अरब सागर, इनके अंदर स्थित है। तो अरब सागर में ये अपना लक्षद्वीप समूह स्थित है, वहीं बंगाल की खाड़ी में बात करेंगे तो वो कौन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह स्थित है। यदि इनकी मानचित्र में स्थिति के बारे में बात करें तो बच्चों हम देखते हैं कि ये भारत है, ये भारत का प्रायद्वीपीय पठार था, ये पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, पश्चिमी तटीय मैदान, पूर्वी तटीय मैदान, और ये है अपना अरब सागर, और अरब सागर के अंदर स्थित है लक्षद्वीप समूह। वहीं दूसरे की बात करेंगे, बंगाल की खाड़ी में स्थित जो द्वीप समूह है वो है अपना अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। लक्षद्वीप समूह की राजधानी की बात करें, ये दोनों ही बच्चों केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो लक्षद्वीप की राजधानी तो है कवरत्ती, वहीं अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। तो बच्चों इस अध्याय में हमने देखा कि भारत को राजनीतिक, प्रशासनिक और भौतिक दृष्टि से, अर्थात भौतिक स्वरूपों की दृष्टि से भारत को कितने भागों में बांटा गया है और उन सभी भागों के बारे में हमने विस्तृत अध्ययन किया। और ये अध्याय बच्चों ये समाप्त होता है और इसके अगले भाग में हम बात करेंगे इस अध्याय से संबंधित जितने भी प्रकार के जो प्रश्न और उत्तर बनते हैं उनके बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।